हालो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल रभी एजेंट साइन्स फ्रेंड्स आज की इस विडियो लेक्ट्टर में जेनेटिक्स का एक बहुत ही इंपार्टन टॉपिक को कवर करेंगे और आज का सो टॉपिक है वह है क्रोमोसूम येनि गुंड सूत्र क्रो हैं दोच्टिन वार देखते हैं कि स कुष्म सारी विवर सको फास्स्टम सब्सक्रांगेश को प्रसंद आता है तो चैनल को सबस्क्राइब करना न बोले और साथी साथ वेल आइकन को प्रेस कर देंगे जिससे जब भी कोई नशीव आए लससे न्वेडियो आए उसकी करते हैं और इंपॉर्टेंट्स को कवर करते हैं तो आज का जो फस्ट जो कुष्टन से इस विडियो लुक्षर का वह विच साइंटिस्ट गेव दा नेम आफ क्रोमोसुम कौन से विज्ञानिक ने क्रोमोसुम या नाम दिया तो कुछ चीजें हैं जो बेसिक सब को पता होना चाहिए तभी मान से को ०ो करने में अच्छा लगता है मज़ा आता है तो पहले करोमोसुम को समझते हैं करोक्र क्या है तो इन इक दूसरे से एक दूसरे से सम्वंद्यत हैं तो जीन आपका लिए आपका क्रिषों से और डिएने और अलग थाया है तो एक यह चेंजे जहें उनकी सुनआशना नहीं हो रहा है व्रदिवाली अवस्था में है तो उस टाम क्या होता है उस समय हमारा जो हमारा जब अर्वान्सिक प्दार्थ होता है अब जने अब जनेटिक मेट क्या है ऐसे मैटेरिल या ऐसे पतार्त जो अनुवांसिक लेच्छनों को जनी जनेटिक करेक्टर्स को एक पढ़ी से अगली पढ़ी में ट्रांसपर कराते हैं उन्हें ही अनुवांसिक पढ़ार्त के रुप में हमारा डीने होता है में सभी ख़तारियों में डीना अनुवांसिक पतार्त की रुप में कौंसिडर कियाता है माना जाता है और पॉल्ड प्रयूर का रूल प्ली करता है तो फ्रेंट्स डीने जो है आपका इस डीने को हम देखते हैं उस समय देखते हैं जब कोश्का सामाने अवस्था में होती यह नहीं जब कोश्का में सेल डिवीजन नहीं हो रहा है तब यह डीने की रूप में पाया जाता है लेकिन जब कोश्का में डिवीजन कोश्का डिव सित होता है वह उस फैस्ट इन ही होता है वो कुछ निश्यट एक आयू में कंडेंस हो कर के ठीक मोटी मोटी रसियों का रूपнит का लिए ठीक है उसमें फ्रेमें होजाता है और यह्योग उसनी सिट इकायाğा इसका डायमेटर होता है डायमेटर होता है और यह जो हमारा जो हमारा इनने है यह आपका 14 के फूरटीन हेंडर है त्वाल Souls आ करो मिनसक्त ही इतना पतला थागा यह वोन धाल्य खताुट है औरning जाता यह सकते हैं कि घिक तो डीने के कुछ फंक्शनल पार्ट होते हैं जिसे जीन कहा जाता है नॉर्मली फंक्शन फंक्शनल और नॉन फंक्शनल दोनों जीन के अंदर गाते हैं लेकिन जीन उसी को कहा जाता है जिससे एक बिस्ट प्रकार की प्रोटीन मनती है जो किसी करेक्टर्स के विच्ट साइंटिस्ट गेव देनेम आप क्रोमोसुम कौन से विज्यानिक ने क्रोमोसुम याने गुंडशूत्र नाम दिया आपके पहला आप्षान है का कॉर्ण नाय गेली ने भी आपका डवलू फ्लेमिंग ने वाल्टर फ्लेमिंग ने सी आप्षान इस ट्रासबर्गर क्रेक्ट आप्षान हो जाएगा वाल्ट एर अगले क्यों की तरफ जलते हैं कुश्चन नमबर सेकेंड को सेकेंड है आपका हाव मैंनी क्रोमोसुम आर फाउंड इन जीनोम में कितने गुर्षूत्र पाए जाते हैं तो सबसे पहले जीनोम को समझते हैं जीनोम क्या है तो कुछन इड्यान क्योंग नौर्मली दो दो number पाएते हैं कि इड्य नमबर होता है यह जो two a number होता है यह जो na सोमेंटिक सेल्स सेल्स और काकुष काक्षओं में गुलोसूत्रू की संख्या त्यों होती है और जो सेक्स सेल होती है यह जाए नमर और इससे गुज ब्युट नमबर और यह आपका है लड़ लटा तो जो है पलार नमबर होता है इसे को जीनों भी इती के टो गुनसू तो पर अगुरित समझे यह सम्झत यह सम openness करण الن जा है कि आपक्रोउसों गोल तो जो जनों में कितने नमबर हो्मएंग आपक के टो जाएगा वन जीनॉम रीप्रेजन करता है आपके एक गैमिट को ठीक है एक जीनॉम जूए आपका एक गैमिट को रिपर जिक रिपर दिए आपका इस में नंबर आप अपको फाउंड इन विच टाइप आप इसल अभी जस्ट ऊपर हमने बताया था समय और सेक्स अब तो जो और आपका ऑप्शन को यह ताहिए तो हमने बताया था जो काई कोशिकाओं में ही प्लिखोश काउं सेंच-व जाए प्लाइगा यह नमबर यह नहीं जो डिप्लाइड नमबर आपका काई कुछ कौन पाया दाएगा अगला कुछिशन है कुछिशन नुबर फोर एट माइटोटिक मेटाफेज इस क्रमोसोम कंसिस्ट आप टू स्टेक्चर बैट कॉल माइटोटिक जो होती है माइटोटिक का जो शर्ण इसमें नॉर्मली चार फेच वाजते हैं एम फेज में ठीक है इसमें तो आपका इंटरफेज में ग्रोथ अपनी करती है अपने प्रेपेर करती है जिसमें आपका जीवन एस जीटू इन फेच को आप पढ़ेंगे प्रिपेर कर रही अपने को त्यार कर रही ट्वाइड होने के लिए हैं है तो इसक्र पूछ नहीं कि यहाए आपका अंपेजन नहीं एन फेयर की इसमें गुझणसूत्र होते हैं अपने जैसे एक संस्क्राइब करते हैं ऊसे किया कहते है ़िए एक कॉप्सोत रह टेका है विए कॉप्य अबना लेते हैं तो यह क्या गयाते है इस सबस्क्राइब कहा है। इसे क्या बोलेंगे इसे बोलेंगे क्रोमाइटेड एक सी आपका क्रेक्ट आप्शन हो जाएगा अगला कुछ नमर आपका फाइब सम्टाइम्स था क्रोमोसों बियर राउंड इलॉंगेटेड और नॉब लाइट अपनेटेश नोन ऐस कभी-कभी क्या होता है कभी-कभी जो जो बूंड बोलाइब कhesक्र बना यह चैनल ऊहिए नंव लाम बनाते इसे क्या करें इसे सекंडी कांसिक्शन कहते हैं इसे चैलो मेर्स कहते हैं यहांसे सैटेलैट करते हैं तो फ्रैंट्स इसे बोलते हैं सैटेलैट इसे एक द्खेश की मैं लखिए विसमें में से नीच फ्रैंट में लिखेंगे डिखाई गए है मिनट इपर याँ यह तो टूकी अब बाइमरी डिक्सेट्टिक सब्सक्राइब है यहीज अगर यहां से एक और बन जाए और यह से हैंगें यह इसे का इंग आप पर दिखा जाएगा यह तूं यह से मैं गुड्र पाया जाता है सटलाइट वाला च्राट होता है नौब लाइक इस्टेक्टर उससे कहते हैं उसे कहते हैं उसे कहते हैं सेट कुमोसों टीक है तो क्या था सम्टाइम सब्सक्रों सुम्ट बियर राउंड इलांगेटेट या नॉब लाइक इस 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 आपका सी आप्शन करेक्ट आप्शन हो जाएगा आगले कुछ तरफ मुव परते हैं कुछ नमर आपका शिक्स पॉलीजीन क्रोमोस वाज डिसक्वर्ड वाई विच्सेंटिस्ट कि साइंटिस्ट दौरा जो है इसको डिसकोर्ड किया गया था आपको आप्शन है इजी बाल भी यानी बांस कॉल और एच बाइच तो आपका पहला आपसट में यह स्पेसेल टाइप की क्रोमोसों होते हैं पॉलीटेन जो क्र पॉलेटिन और लेंब भूसरी दो स्पेसल टाइब आफ क्रोमोसों पढ़ेंगे उसमें आपको देखने को मिलेंगे तो पॉलेटिन क्रोमोसों जो है आपका एजी बाल वियानी के द्वारा जो है डिस्कवर किया गया था फरस्ट आप्शन करेक्ट आप्शन अगला कुछ न एक्रोसेंट्रिक मेटासेंट्रिक समेटासेंट्रिक और ट्रोसेंट्र यहां चार बंक्रोमीर पोई-बेसिस इस परoe क्रोमोसोम किस सफेज में दिखाई देखते हैं कुश्का में गूल्स कूठडर कभ दिखाई देता है तो normal phase upsell में ठीक है जब कोशिका normal phase में होती है तो उससमें दिखाई देता है dividing phase upsells में यानि कोशिका में जब विभाजन होता रहता है तो उससमें गुंडशूतर दिखाई देते हैं आफ्टर डिवीजन यहीं जैसे ही डिवीजन हो गया उसके बाद दिखाई देते हैं यह आल इस इन सभी आस्थाओं में देख सकते हैं हम गुंडशूत्र को नॉर्मली जो गुंडशूत्र होते हैं वो डिवाडिंग फेस में दिखाई देते हैं आपका option नमर आपका भी क्र अगुष्ण भागे उसे क्या कहते हैं उसे योफ्सें करें टेंण कोमेंटिन क्रॉ nữa को सेंट्रोमिर कहते है प्लshण के कि दो फर्एंट्स बेस्टों यहां पर संगनान कम होता है यू करॉत के उक्रोमाइडल सुगोधी ये वाला फार्ट यू क्रोमाइड ने जो सुठी जो जीन्स होते हैं उननकी अधिक्ता पाए जाती है इन का है llama के दिक्ता पाएगी अधिकर में पाहता है यहांतोषितन होता है इसमें ज्यादा और चाहिへ система हें और से लिखाई देगा ठीक है तो आपका पहला आपका करेक्ट आप्षन हो जाएगा इसको हिंदीम कहते हैं वरण करणिकाएं किस विग्यानिक के आपका बलिंग करेक्ट इसक्र हो जाएगा डियुघन को या ग्रूप आफजीन को रेप्रेजेंट करते हैं आपका second option correct हो जाएगा friends अगला question है question number 11 11 number का question which scientist describe the structure of nucleosome किस विग्यानिक ने nucleosome के structure को describe किया था तो friends इसमें आपके option है पहला option आपका woodcock ने B option आपका R. Cornberg ने C option आपका belling ने या D option Johnson ने तो इसमें जो option number आपका B है correct option है आपका R. Cornberg ने nucleosome के structure को describe किया था इसमें और भी option है आपके पहला option है woodcock तो woodcock ने क्या किया था इन्हों nucleosome को first time इसको describe किया था और साथ ही साथ जो है इसको nucleosome term में भी coin किया था लेकिन R. Cornberg ने इसके structure को describe किया था इस्टोन और ननिस्टोन प्रोटीन पाई थी है इसमें इस तरीके से इस्टोन और ननिस्टोन प्रोटीन का क्या composition होता है इन सारी बातों को mention किया था किसने R. Cornberg ने और woodcock ने जो है nucleosome term को coin किया था और छोड़ा बहुत इसके बारें mention किया था ठीक है पाजते हैं पहला आपका rice में पाजाता है यानि चावल में B option आपका o site of vertebrates में पाजते हैं C option आपका slavery gland of drosophila में या D option all these तो आपका इसमें B option है आपका o site of vertebrates यह आपका correct option है जो कशेवर्की होते हैं कशेवर्कों के जो अंड कुशका होती है उसमें इनको आप आजने से देख सकते हैं तीसरा वाला जो option है इसमें slavery gland of drosophila इसमें जो आपके polytine जो गुंसोत्र होते हैं ठीक है polytine गुंसोत्र कहाँ पाए जाते हैं तो उसका एक example है slavery gland of drosophila ठीक है आप प्रोटीन molecule are found in nucleosome structure जो nucleosome structure होता है उसमें कितने प्रगार की protein पाए ती हैं तो friends आपका इसमें b option correct option है चार प्रगार की पाए ती हैं कौन-कौन सी है yes to be yes to be yes three or yes four yes to be yes to be as to be as three or as for as three and as four यह चार प्रगार की proteins पाए जाए ती है किसमें टू-टू की संखें पाइते हैं ठीक है दो दो की संखें पाइते हैं अगला है question आपका 14 विच फेज आप सेल डिवीजन क्रोमोसोम क्लियरली विजबल ठीक है यह करेक्टर है कि यानि सेल डिवीजन जो होता है को उसके किस फेज में आप जो है गुण सोत्रों को विजबली देख सकते हैं तो प्रो फेज में ज्यादा क्लियर विजबल देख सकते हैं तो प्रो फेज में ज्यादा क्लियर विजबल देखते हैं या मेटा फेज में एना फेज में या तिलो फेज में आपका बी आप्शन करेक्ट आप्शन है यानि मेटा फेज में आप गु और यह टुटोरियल का last question भी है Congping of chromosome इस गालड Chromoscope के covering को क्या कयते हैं option आपके matrix कहते हैं तीलोमेर कहते हैं पेलिकल कहते हैं या Nikolosa कहते हैं तो इसमें option number आपको जो Cy है ये correct option है पेलिकल इनकी जो covering होती है गंसूत्र रहें तो गंसूत्र की Packering है यह जो आपका तो बाहरवाली जो मेंब्रेन होती है इस मेंब्रेन को कहते है पेलिकल ठीक है यह आपसन आपका करेक्ट आपसन हो जाएगा फ्रेंट्स यहां पर इस विडियो लेक्ट्र में एक फिगर भी इंक्लूट किया गया है और इस फिगर को तुर्णा समझ लेंगे तो उपर जो ची इसके अलावा इसमें दो अस्थानों पर दोनों और प्रात्मी संकुचन इसके अतृक्त कभी कण चोचरों में एक और एक एक्स्ट्रा जो आयकांचुसे से कोंस्ट्रिक न कहते हैं में ये से इक श्रा इक्षा कंसें ध्क्स्रेक्षों कहता है। दितैक संग्उचन भी दिखाया गया है तो सेकंडरी कॉंस्टिक्षम के बाद जो सनस्णा का निर्माण होता है ये जो सनस्णा बनी है ये जो सनस्णा बनी है इस सटेलयट कहते हैं एपके इसे क्या कते हैं सेटलयट तो ऐसे वृता है उसे मैट्रिक्स कहते हैं इसकी कवरिंग को क्या है इसकी जो कवरिंग होती है और दिखायाएगा है इए इसके बाद कि सेटलीट कहते हैं जीकि यह सेटल्याइक है इसमें अगर इसको देहान जीसे कि रिखिव में देक्ण इस को देखें तो इसमें पर कुछ डॉती में होती है को इसको मदा नहीं को ना होते हैं इन डॉट को करते हैं इसे क्रोमेर ठी सकन渡 जो वहते हैं क्रोमेर जो होते हैं यह एक गार पॉर स्फीर दिखाए गया ठीकिए एकदम सिंपल सा फिक Toby दिखाया है क्रोमोसॉम का, यह है क्रोमोसॉम, इसका primary construction है, centromere भी करते हैं, इसे kineto-core भी का जाता है, और यह दो arm इसके दिखाये गये हैं, यह chromatode हैंट का? यह क्या है? अपस में इन दोनों को कहते हैं, sister chromatistik है, और यह arm छोटी वाली आर्म को P कहते हैं, बड़ी वाली आर्म को Q कहते हैं तो P और Q आर्म ही कहते हैं, यह sister committed scientific है और वाकिस निसना तो इधर mention करी दिये गया है तो friends, आज किस वीडियो लक्षर में क्रोमसोम इस topic को cover किया गया है इससे related 15 important MCQs को भी cover किया गया मुझे उमीद है कि यह वीडियो लक्षर आपको समझ में आया होगा और इससे related जो भी questions इस वीडियो लक्षर में include किये गये हैं सभी questions आपको बेतर तरह के समझ में आ गया होगे तो friends, एक नए वीडियो के साथ जल्दी आपसे मुलागात करते हैं तब तक लिए नजया